तो दोस्तों, आज अगस्त की 18 तारीख है। चलिए आज की इस वीडियो में बात करते हैं कि इस अगस्त मंथ में कौन से पौधे जो है वो नर्सरी से लगाना सही रहेगा। ह्यूमिडिटी हाई है, मानसून का समय है, अच्छा समय रहता है हर एक पौधे को लगाने का। लेकिन फिर भी कुछ चुनिंदा वैरायटीज़ जो गार्डनिंग के शौकीन हैं, गमलों में गार्डनिंग करते हैं, उनके लिए बता देना चाहता हूँ, जो पौधे गमलों में आसानी से चल जाएंगे वो पौधे शेयर करूँगा। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं कुछ बेल वाली वैरायटीज़ कह लीजिए या सेमी बेल कह लीजिए, तो उसके अकॉर्डिंग ही सबसे पहला पौधा शेयर कर रहा हूँ। ये ब्लीडिंग हार्ट का है। ब्लीडिंग हार्ट में क्या रहता है कि ये एक सेमी बेल बन जाती है, गमलों में आसानी से चल जाती है और इस तरह से कुछ इसमें फूल निकल कर आते हैं। ये देखिएगा, इसके अंदर क्या रहता है, वाइट जो है वो बाहर का पोर्शन रहता है और इस तरह से अंदर से रेडिश कलर में जो फ्लावर है वो निकल कर आता है। रेंज भी रीजनेबल रहती है, लगभग सिक्सटी सेवेंटी रुपीज़ में अच्छा आपको हेल्दी जो प्लांट है वो नर्सरी पर मिल जाता है। तो परफेक्ट ऑप्शन है, ज़रूर से ऐड कीजिएगा। नंबर दो है जो मैंने स्टार्टिंग में ही आपके साथ शेयर किया, ये अलामंडा का पौधा है। अलामंडा में भी कलर्स मिल जाते हैं आपको। ये जो आप देख रहे हैं ये थोड़ा सा पीच कलर कह लीजिए, थोड़ा लाइट शेड रहता है, इसमें एक येलो शेड रहता है। इस तरह से ये येलो शेड रहता है। देखिए गुच्छे में फूल देता है, कलियां एक साथ निकल कर आती हैं। और इसकी ये जो आप वैरायटी देख रहे हैं ये सेमी बेल है, इसमें प्रॉपर बेल वाली वैरायटी भी मिल जाती है। और एक ये भी कलर बहुत खूबसूरत सा रहता है, जो थोड़ा सा कह सकता हूँ कि पीच, ऑरेंज या येलो का एक मिक्सचर सा रहता है। तो इस तरह से कलर कॉम्बिनेशन रहते हैं। प्राइस रेंज की बात करूँ तो प्राइस आपको लगभग सेवेंटी एट्टी रुपीज़ में हेल्दी जो पौधा है वो मिल जाता है। अगली खूबसूरत सी ऑप्शन है दोस्तों मधुमालती की। मधुमालती तो आप सब जानते ही हैं, मधुमालती में अक्सर प्रॉब्लम आती है कि हम बेल वाली वैरायटी लगा देते हैं, लेकिन ये जो वैरायटी है ये आपको दिखा रहा हूँ, ये एक सेमी बेल, एक ट्री टाइप कह लीजिए या झाड़ी नुमा वैरायटी कह लीजिए। तो इस तरह का पौधा रहता है। ये देखिएगा छोटे छोटे पौधों में अच्छी फ्लावरिंग होती है, लीफ का साइज़ थोड़ा बेल से छोटा रहता है और जो डिफरेंस रहता है इसका जो फ्लावर है वो झुमके की तरह लटक कर नहीं आता, देखिए ऊपर एक प्लांट की तरह जो है वो निकल कर आता है। तो ये मेजर डिफरेंसेस है, मैंने कंप्लीट वीडियो ऑलरेडी शेयर भी किया है, तो इस पौधे को आप ज़रूर से लगा सकते हैं। प्राइस रेंज की बात करूं लगभग हंड्रेड हंड्रेड फिफ्टी की रेंज में मिलेगा, साइज़ पर डिपेंड करते हैं जो प्राइजेस हैं। अगली परफेक्ट ऑप्शन है इस मौसम के लिए, वो है इग्जोरा का पौधा। इग्जोरा में बहुत से कलर ऑप्शंस रहते हैं, बहुत सी वैरायटीज़ रहती हैं। आप इसकी मिनिएचर वैरायटी भी ग्रो कर सकते हैं। ये जो आप देख रहे हैं ये बड़ी वैरायटी है, इसको बॉर्डर के लिए परफेक्ट माना जाता है। तो ये बड़े वाली वैरायटी है, इसमें जो क्या रहता है कि सभी में जो फ्लावर्स का एक बंच है वो बनता है। लेकिन ये देखिए, जैसे ये मेरे हाथ में आपको आइडिया लगेगा, ये जो बंच का साइज़ है ये थोड़ा बड़ा बंच का साइज़ है, थोड़ा सा जो छोटी वैरायटीज़ रहती हैं बंच जो है वो थोड़ा छोटा बनता है। तो इस तरह से येलो कलर बहुत खूबसूरत लगता है, येलो, ऑरेंज और रेड मेरा पर्सनली कह सकता हूँ कि ये फेवरेट कलर है। और पिंक भी कह लीजिए, पिंक भी खैर बहुत सुंदर सा दिखाई देता है। तो इस तरह से आप कलर लगा लीजिए, बहुत खूबसूरत से लगेंगे। प्राइस रेंज की बात करूँ तो लगभग ये जो आप देख रहे हैं ये बड़े पौधे हैं, हंड्रेड हंड्रेड फिफ्टी के आसपास दिखाई देते हैं।
अगला जो खूबसूरत सा पौधा शेयर करने वाला हूँ, ऐसा पौधा है जो कि देखने में गुलाब की तरह दिखाई देगा, एक नीले रंग का गुलाब। तो ये बिल्कुल सही पहचाना, देखिए ये अपराजिता का पौधा है। अपराजिता ये डबल वैरायटी है, डबल वैरायटी थोड़ी सी कम मिलती है। देखिए गुथा हुआ फूल रहता है, लेकिन बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में खिलती है। तो गमलों के लिए बहुत ही खास ऑप्शन रहती है, कह लीजिए परफेक्ट ऑप्शन रहती है। इसको आप बिल्कुल लगा लीजिए, सिंगल पेटल भी मिल जाता है, सिंगल भी लगा सकते हैं, डबल भी लगा सकते हैं। बहुत सी कलियां बनती हैं, बहुत से जो बीज हैं वो बनते रहते हैं। प्राइस रेंज की बात करूं, सिंगल पेटल तो आपको लगभग थर्टी फोर्टी फिफ्टी में मिल जाएगी, लेकिन ये डबल जो है वो एट्टी नाइन्टी के आसपास जो है वो बड़ा अच्छा मैच्योर पौधा मिल जाता है। फिर नेक्स्ट ऑप्शन है दोस्तों, ये मैंडेविला की बेल है। मैंडेविला में क्या रहता है, फूल तो कुछ कुछ देखने में आलामंडा की तरह दिखाई देते हैं, लेकिन थोड़ा सा फ्लावर का डिफरेंस रहता है, थोड़ा सा कलर डिफरेंट मिल जाते हैं। देखिएगा इसमें कह सकता हूँ कि वाइट, ये आपको थोड़ा पिंकिश कलर जो धीरे धीरे इस तरह से कुछ टर्न हो जाता है, एक रेड कलर, तो इस तरह से कलर बहुत ईजिली मिल जाते हैं। ये जो मैं आपको दिखा रहा था कि कह रहा था कि छोटी वैरायटीज़ रहती हैं, ये इस तरह से एक्जोरा में छोटी वैरायटीज़ रहती हैं। तो ये देखिए इस तरह के पौधे आप लगा सकते हैं। इसका प्राइस थोड़ा सा हाई रहता है, टू फिफ्टी थ्री हंड्रेड के आसपास आपको नर्सरीज में मिल जाएगा। नेक्स्ट ऑप्शन है दोस्तों सभी का फेवरेट हिबिस्कस की ऑप्शन, हाइब्रिड वैरायटी बहुत खास रहती है इस मौसम के लिए। हाइब्रिड वैरायटी को ग्रो कर सकते हैं। अभी इसका खिलने का समय जो है वो स्टार्ट हो जाएगा और सर्दी भर खिलती जाएगी। बात करूं प्राइस की तो हाइब्रिड वैरायटी के जो प्राइसेस रहते हैं वो इस तरह से, एक तो देखिए बहुत सारी कलियां निकल कर आती हैं एक साथ, और अब जो प्राइस रहते हैं वो लगभग आपको hundred, hundred fifty, two hundred, two fifty इस तरह से अलग अलग रेंज में मिलेंगे। थोड़ी सी इसमें डिफरेंट डिफरेंट वैरायटीज़ रहती हैं, कुछ ऑस्ट्रेलियन रहती हैं, कुछ इंडियन रहती हैं जो इंडिया में ब्रीड की जाती हैं। फिर बारी आती है दोस्तों बॉर्डर डेकोरेशन की। अगर आप Garden का जो बॉर्डर है वो डेकोरेट करना चाहते हैं तो देखिए ये अनरमी की ऑप्शन बहुत खास रहती है, बहुत सुंदर सी एक हेज बन जाती है। तो हेज प्लांट के लिए आप चाहें तो इसका बॉन्साई भी डेवलप कर सकते हैं, फ्लावरिंग प्लांट की ऑप्शन रहती है, कम दाम में मिल जाती है। ये तो खैर थोड़े बड़े पौधे हैं, छोटी छोटी सी आप नर्सरी से अगर पौध खरीदेंगे तो वो लगभग आपको फाइव टेन रुपीज़ की रेंज में मिल जाती है। इसी तरह से कामनी की जो हेज है वो बहुत खूबसूरत बनती है। कामनी फूलों वाला पौधा रहता है, मधु कामनी के नाम से मिल जाता है। इसकी ये जो मीडियम वाली वैरायटी रहती है वो हेज के लिए परफेक्ट रहती है, क्योंकि ये थोड़ी घनी वैरायटी रहती है, खुशबूदार फूल देती है। अगर मैं आपको दिखाऊं तो इस तरह से देखिए फूल निकल कर आते हैं। तो कटिंग करने पर बहुत सुंदर सी एक बाड़ इसकी बन जाती है। तो इसकी तरफ आप देख सकते हैं। प्राइस रेंज की बात करूं तो ये जो पौधे थोड़े से मैच्योर पौधे हैं वो हंड्रेड हंड्रेड फिफ्टी की रेंज में मिलेंगे, छोटे पौधे थोड़े कम दाम में मिल जाते हैं। फिर इस मौसम के लिए टिकोमा की ऑप्शन बहुत खास रहती है। मैंने पहले भी वीडियोस में शेयर किया है, ये हाइब्रिड वैरायटीज़ हैं टिकोमा की। तो ये देखिएगा, इसको कुछ येलो बेल्स के नाम से भी जानते हैं। ये थोड़ी सी छोटी लीव्स में रहती है, एक ट्री वाली वैरायटी रहती है, वो थोड़ी बड़ी बड़ी पत्तियां रहती हैं, वो गमले के लिए परफेक्ट नहीं रहती, लेकिन ये गमले के लिए परफेक्ट रहती है। तो झाड़ीनुमा पौधे तैयार होंगे, झाड़ीनुमा के हिसाब से आप लगा लीजिएगा। और कह सकता हूँ कि कलर ऑप्शंस इसमें भी आपको मिल जाती हैं। तो ये देखिएगा, ये जो पौधा है लगभग आपको सेवेंटी एट्टी रुपीज़ की रेंज में इस तरह के जो पौधे हैं वो मिल जाते हैं पैकेट में लगे हुए।
फिर अभी जो मौसम है वो मिनिएचर रोज़ और देसी गुलाब का जो है वो स्टार्ट हो चुका है। इस मौसम में आप मिनिएचर रोज़ेज़ को भी ग्रो कर सकते हैं, देसी गुलाब को भी ग्रो कर सकते हैं। दोनों ऑप्शंस बहुत ही खास रहती हैं, बहुत ईजिली इस मौसम में नर्सरी पर मिल जाती हैं। हंड्रेड हंड्रेड फिफ्टी की रेंज में आपको जो अच्छे हेल्दी पौधे हैं वो दिखाई देंगे। फिर अगर बात करूँ तो दोस्तों इस मौसम में आप बहुत से फ्रूट प्लांट्स जो हैं वो ग्रो कर सकते हैं। ये देखिएगा, ये मैंगो की वैरायटीज़ है तो मैंगो के ऊपर मैंने ऑलरेडी बहुत सी वीडियो शेयर की हैं। आजकल ग्राफ्टेड हाइब्रिड वैरायटीज़ जो हैं वो बहुत सारी आ रही हैं, तो आप उनको परचेज़ कर सकते हैं। तो ये देखिएगा, ये तो खैर एक बॉन्साई के लिए जो प्लांट है वो रेडी किया गया है, ये भी बॉन्साई वैरायटी है, लेकिन ज़मीन में बहुत अच्छे से ग्रो करता है। तो ज़मीन में लिए इस तरह के पौधे जो आपको मिल जाते हैं, इनकी जो प्राइस है वो लगभग two hundred, two fifty, three hundred इस तरह के डिफरेंट डिफरेंट जो वैरायटीज़ हैं साइज़ पर डिपेंड करती है। फिर बारी आती है दोस्तों क्रोटॉन के पौधों की, तो क्रोटॉन की ऑप्शंस बहुत खास रहती हैं। देखिएगा क्रोटॉन के इस मौसम में जैसे मैंने बताया आपको कि क्या रहता है कि ह्यूमिडिटी हाई रहती है, तो हाई ह्यूमिडिटी इंडोर पौधों को बहुत पसंद रहती है। तो क्रोटॉन के पौधे एक सेमी शेड या इंडोर कैटेगरी में आते हैं, इनको आधे दिन की धूप जो है वो परफेक्ट रहती है। तो इस मौसम में देखिए कलर बहुत निखर कर आते हैं, तो ये मौसम खास रहता है। हालांकि सर्दी के मौसम में थोड़ा ये रेस्ट या डोरमेंसी में चले जाते हैं। प्राइस रेंज की बात करूँ, वही छोटे पौधे आपको देसी वैरायटीज़ तो है वो फिफ्टी, सिक्सटी, सेवेंटी में मिल जाती हैं। हाइब्रिड अच्छी वैरायटीज़ जो हैं वो टू हंड्रेड, टू फिफ्टी तक भी अवेलेबल रहती है। तो बस दोस्तों आज की इस छोटी सी वीडियो में इतना ही। जल्द ही मिलते हैं कुछ नई वैरायटीज़ के साथ, नए पौधों के साथ, और वीडियो का एंड करते हैं बहुत ही खूबसूरत सी वैरायटी सिक्सियम के साथ। रेड रॉबिन भी इसको बोलते हैं, इसको भी आप बहुत अच्छे से इस मौसम में जो है वो ग्रो कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में इतना ही। जल्द ही मिलते हैं किसी और नए टॉपिक के साथ, किसी और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye, happy gardening, take care.